अपने देश में पुरातन काल से अतिथि देवो भव की संस्कृति चली आ रही है, जिसका मतलब ये हुआ कि हमारे यहाँ अतिथि को भगवान का दर्जा दिया गया है। घर पर आए अतिथि को बड़े ही आदर सत्कार के साथ स्वागत किया जाता है। उनके खान पान से लेकर उनके रहने तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। लेकिन आपको बता दें कि बिहार के पूर्णिया में एक ऐसा गांव भी है जहां अतिथियों के आने पर उन्हें बंधक बना लिया जाता है और तब तक छोड़ा नहीं जाता जब तक वह पैसे ना भर दे, जिसकी वजह से आज की टाइम में आसपास के गांव वाले भी इस गांव में आने से कतराते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि पूर्णिया के इस गांव की अजीब परंपरा के बारे में। बिहार के पांचवें सबसे बड़े नगर पूर्णिया के chimni bajar गांव में कब से मेहमानों को बंधक बनाने की परंपरा चली आ रही है, किसी को पता नहीं, लेकिन परंपरा से अब तक यहाँ के आसपास के गांव वाले भी इस गांव में आने से कतरा रहे हैं। वही रिश्ता जोड़ने की बात पर लोग इस गांव से दूर ही भागते हैं। आपको बता दें कि chimni bajar गांव के लोगों का मानना है कि अगर वो ऐसा करते हैं तो इससे उनके कुल देवता खुश होते हैं। इस कुरीति को दूर करने के लिए सदर थाना अध्यक्ष संजय कुमार आगे आए हैं। उनकी पहल पर वर्षों से रिश्तेदारों को बंधक बनाकर मोटी रकम वसूलने की परंपरा में गिरावट देखने को मिली है। chimni bajar गांव का स्थानीय निवासी मुजफ्फर आलम बताती हैं कि इस इलाके की लड़की की शादी आसपास या फिर अन्य जगहों पर होने के बाद जब पति पत्नी के बीच मनमुटाव हो जाता था तो मायके वाले बेटी के ससुराल वालों को किसी तरह से बहला फुसला कर अपने यहाँ बुला लेते थे। बुलाने के बाद उन्हें बंधक बनाकर रुपए वसूले जाते थे। वहीं आपको बता दें कि इस कुरीति के चलते अब तक 30 से अधिक लोगों पर मुकदमा किया गया है। लगातार इस तरह के मामले आने से सदर पुलिस भी अजीज हो चुकी थी। इससे निजात दिलाने के लिए सदर थाना अध्यक्ष संजय कुमार सिंह ने लोगों को जागरूक किया और इस तरह के गैर कानूनी काम नहीं करने की अपील की है। उनके इस अपील की समाज पर अच्छा असर पड़ा है और समाज के लोग एक जगह इकट्ठा होकर सभी ने सामूहिक रूप से इस तरह के काम को दोबारा नहीं करने की शपथ ली है। सदर थाना अध्यक्ष संजय कुमार ने कहा कि chimni bajar को लेकर पिछले कई दशक से लोगों के मन में यह भ्रांति फैली हुई थी कि वहां के रिश्तेदार अपने ही कुटुंब को बंधक बनाकर रुपए वसूलने का काम करते हैं। लोगों ने आइंदा इस तरह का काम नहीं करने की बात सार्वजनिक रूप से स्वीकार की है। लोगों ने शपथ लिया कि वह ऐसा किसी को करने के लिए भी प्रेरित नहीं करेंगे। यदि कोई ऐसा करेगा तो वह कानून के तहत दंड का भागी होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।